Abhishek Bachchan और Aishwarya Rai bachchan Bollywood की उन जोड़ियों में से एक है जिन्हें दर्शक खूब पसंद करते हैं। बता दें कि बच्चन परिवार को Bollywood इंडस्ट्री का सबसे बेहतरीन परिवार माना जाता है। amitabh bachchan ने Bollywood इंडस्ट्री में एक अलग ही छाप छोड़ी है। इसी वजह से amitabh bachchan को फिल्म इंडस्ट्री का सुपर हीरो कहा जाता है। इसके अलावा अगर बच्चन परिवार की बहू यानी Aishwarya Rai bachchan की बात करें तो बता दें कि उन्होंने Bollywood इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में दी हैं और उन्होंने अपने दम पर एक सफलता की स्थिति हासिल की है जिसे पाना बेहद मुश्किल है। लेकिन शादी के बाद Aishwarya Rai bachchan ने फिल्मी दुनिया से दूरी बना ली थी। दोस्तों, आपको लगता होगा कि बच्चन परिवार एक आदर्श परिवार है, तो आपको बता दें कि बच्चन परिवार में ऐसे कई राज छिपे हैं जो आप नहीं जानते होंगे। इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बच्चन परिवार के काले सच से रूबरू करवाने जा रहे हैं जो शायद ही आपको पता हो। तो बच्चन परिवार के काले रहस्य के बारे में जानने के लिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप भी बच्चन परिवार को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। बता दें कि jaya bachchan चाहती थी कि रानी मुखर्जी उनकी बहू बने, क्योंकि वह एक ऐसी बहू चाहती थी जो उनके वश में हो। बता दें कि abhishek bachchan का नाम करिश्मा कपूर के साथ भी जोड़ा जा चुका है। Abhishek bachchan ने करिश्मा कपूर को लंबे समय तक डेट करने के बाद उनसे शादी करने का फैसला किया था, लेकिन करिश्मा की मां ने उनकी शादी को लेकर एक शर्त रखी थी। शर्त ये थी कि शादी के बाद करिश्मा और अभिषेक अलग घर में रहेंगे, लेकिन abhishek bachchan को ये शर्त मंजूर नहीं थी और इसके कुछ समय बाद abhishek bachchan की लाइफ में Aishwarya Rai bachchan ने एंट्री ली और abhishek bachchan ने Aishwarya Rai में वो सारे गुण देखे जो एक बच्चन परिवार की बहू में होने चाहिए। jaya bachchan ने Aishwarya Rai bachchan को जरूर स्वीकार किया था, लेकिन कई बार ऐसी अफवाह फैली है कि Aishwarya Rai bachchan और jaya bachchan के बीच ठीक नहीं रहती, लेकिन jaya bachchan ने कभी भी पब्लिक प्लेस में Aishwarya Rai bachchan के बारे में कुछ नहीं कहा। और अब बात करें abhishek bachchan और Aishwarya Rai bachchan के रिश्ते की, तो आपको बता दें कि abhishek bachchan और Aishwarya Rai bachchan ने साल 2007 में शादी की और अपना घर बसा लिया। जब abhishek bachchan और Aishwarya Rai bachchan किसी फंक्शन में जाते हैं तो Aishwarya Rai bachchan को ज़्यादा अहमियत दी जाती है। वहीं ऐश्वर्या की शो की तस्वीर क्लिक कराने के लिए फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं, जिस वजह से abhishek bachchan को Aishwarya Rai bachchan से थोड़ी सी जलन हो जाती है। हालांकि ऐश्वर्या ने फिल्म इंडस्ट्री में वापसी की है, लेकिन शादी से पहले जैसा ऐश्वर्या का नाम अब नहीं रहा। पर इसके बावजूद Aishwarya Rai bachchan का नाम और शोहरत आज भी abhishek bachchan से कहीं ज़्यादा है। तभी तो Aishwarya Rai और abhishek bachchan के बीच अनबन चलती रहती है। तो दोस्तों, बच्चन परिवार के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।